नमस्कार, मैं हूं नीरज कुमार और आप देख रहे हैं Mi Media News. वक्त हो गया है आज के ताजा तरीन खबरों का।
सपा नेता आजम खान से जुड़े एक और मामले पर आज होगी सुनवाई। डूंगरपुर बस्ती में घर में घुसकर मारपीट, डकैती और आपराधिक षड्यंत्र रचने से जुड़ा है मामला। अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राम मंदिर निर्माण कार्य में लगे कर्मयोगियों का भी उत्साह वर्धन करेंगे। महोत्सव के अवसर पर वीवीआईपी और अन्य गणमान्य अतिथियों के साथ कार्यदायी संस्था एलएनटी के कर्मयोगियों के लिए भी दीर्घा बनाई जाएगी। राष्ट्रीय जनता दल के वरिष्ठ नेता और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष उदय नारायण चौधरी ने नीतीश कुमार की पीएम उम्मीदवारी पर प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार देश के सर्वश्रेष्ठ मुख्यमंत्री हैं, मगर प्रधानमंत्री का चयन तो सांसद करेंगे। अयोध्या में होने वाले रामलला प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के मद्देनजर दिल्ली साइबर सेल की 10 टीमें सोशल मीडिया पर नजर रखेगी। बता दें कि चूंकि 4 दिन बाद ही दिल्ली में गणतंत्र दिवस समारोह होना है, ऐसे में किसी भी साजिश से निपटने के लिए सोशल मीडिया अकाउंट पर नजर रखी जा रही है। पंजाब के मुक्तसर में 40 मुक्तों की याद में ऐतिहासिक 3 दिवसीय माघी मेले का आरंभ आज हो रहा है, जहां देश विदेश से श्रद्धालु दसम पातशाह श्री गुरु गोविंद सिंह जी की चरण स्पर्श स्थली ऐतिहासिक गुरुद्वारा श्री दरबार साहिब में माथा टेकने व सरोवर में श्रद्धा की डुबकी लगाने आते हैं। हरियाणा के मेवात निवासी इरशाद ने भारत के खिलाफ गंदी भाषा का इस्तेमाल करने और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाने के आरोप में अपने खिलाफ देशद्रोह के तहत आरोप तय करने के सत्र न्यायालय के आदेश को हाईकोर्ट में चुनौती दी है। उत्तराखंड की पुष्कर सिंह धामी सरकार ने प्रदेश में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने के लिए एक और कदम आगे बढ़ाया, जहां इसको लेकर विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया गया है। बता दें कि माना जा रहा है कि अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के बाद इसी महीने उत्तराखंड में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू किया जा सकता है। झारखंड के पश्चिम सिंहभूम जिले में माओवादी विरोधी अभियान के दौरान सुरक्षा कर्मियों ने एक इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस बरामद की। इस बीच बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की झारखंड में सार्वजनिक रैली 3 फरवरी तक के लिए स्थगित कर दी गई है।
दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस न्यूज को लाइक और कमेंट नहीं किया है तो प्लीज लाइक और कमेंट कर दीजिए। और जैसा कि आपको पता है कि कमेंट करने वाले लोगों के नाम हम न्यूज के लास्ट में बताते हैं, इसलिए न्यूज को लास्ट तक जरूर देखिए।
आज है राष्ट्रीय युवा दिवस, जिसे हर वर्ष 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद की जयंती के अवसर पर मनाया जाता है। बता दें कि स्वामी विवेकानंद कहते थे कि हर युवा राष्ट्र के निर्माण में योगदान दे सकता है। युवाओं को अपने सामर्थ्य का उचित उपयोग करना चाहिए और आगे बढ़ने के लिए हमेशा प्रेरित होना चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज महाराष्ट्र के दौरे पर रहेंगे, जहां वे नासिक में राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन करेंगे। साथ ही कई विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास भी करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज भारत के सबसे लंबे पुल अटल सेतु का उद्घाटन करेंगे।
सत्रह हजार आठ सौ चालीस करोड़ रुपए से अधिक की लागत से इस पुल का निर्माण कार्य कराया गया है। यह ब्रिज मुंबई से पुणे, गोवा और दक्षिण भारत की यात्रा के समय को कम करेगा। हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर आज कुरुक्षेत्र के दौरे पर रहेंगे, जहां वे युवा महोत्सव को संबोधित करेंगे। मुंबई आरबीआई दफ्तर में आज नहीं बदले जाएंगे दो हजार रुपए के नोट, ऑपरेशनल कार्यों का हवाला देते हुए बैंक ने लिया फैसला। रांची के आईएएस ऑफिसर अविनाश कुमार की पत्नी को ईडी ने भेजा समन, आज फिर पूछताछ के लिए बुलाया। बता दें कि इससे पहले भी प्रीति से 3 जनवरी को जमीन घोटाला मामले से जुड़ी ईसीआईआर मामले में ईडी पूछताछ कर चुकी है। सर्दी के मौसम को देखते हुए कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने उत्तर प्रदेश के अमेठी में भेजा बीस हजार कंबल। आज प्रियंका गांधी के जन्मदिन पर पार्टी कार्यकर्ता करेंगे वितरित। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा कि वन नेशन वन इलेक्शन का विचार व्यवहारिक रूप से संभव नहीं है। हमारे देश में अलग-अलग राज्य हैं और चुनाव का समय अलग-अलग है। मुझे कोई समस्या नहीं है, हमें कम प्रयास करना होगा, लेकिन दिक्कत यह है कि क्या केंद्र में सरकार गिरने से बाकी सभी राज्य में भी सरकार गिर जाएगी। केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमशीलता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि गुजरात जो आज सोचता है उसका देश कल अनुकरण करता है। देश के औद्योगिक विकास में गुजरात का महत्वपूर्ण योगदान है। राजस्थान के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने एक आदेश जारी कर कांग्रेस सरकार के दौरान मनोनीत किए गए पार्षदों की नियुक्ति को निरस्त कर दिया है। कल रात गुप्त सूचना के आधार पर सौर बाजार थाना पुलिस ने ग्राम सहुरिया पूर्वी से दो व्यक्ति को गिरफ्तार किया, जिनके पास से 90 बोतल 375 एमएल और 44 बोतल 180 एमएल ब्लैक डॉट अंग्रेजी शराब बरामद हुई। पुलिस ने मामले में दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। छत्तीसगढ़ बना देश का तीसरा सबसे स्वच्छ राज्य। पहले नंबर पर महाराष्ट्र, दूसरे पे मध्य प्रदेश और तीसरे नंबर पर छत्तीसगढ़ को मिला स्वच्छ राज्य का दर्जा। इंदौर को लगातार सातवीं बार सबसे स्वच्छ शहर का दर्जा मिलने के बाद महापौर भार्गव बोले, आठवीं बार नंबर वन आने की तैयारी हम अभी से शुरू कर चुके हैं। आगे क्या-क्या करना है इसका निर्णय मुख्यमंत्री मोहन यादव और मंत्री कैलाश विजयवर्गीय का है। फिलहाल इंदौर के लिए हमने ग्रीन वेस्ट मैनेजमेंट शुरू किया है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने स्वास्थ्य विभाग की बैठक की अध्यक्षता करते हुए स्वास्थ्य सूचना प्रबंधन प्रणाली समयबद्ध शुरू करने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि आरंभिक स्तर पर यह प्रणाली प्रदेश के छप्पन अस्पतालों में शुरू की जाएगी। जम्मू कश्मीर में पड़ रही है कड़ाके की ठंड, जमने लगा डल झील का पानी, शून्य से पाँच डिग्री नीचे पहुंचा पारा।
दोस्तों, मैं देख पा रहा हूं कि आप में से बहुत सारे लोगों ने न्यूज को लाइक किया है और कमेंट भी किया है, लेकिन अभी भी बहुत लोग बाकी हैं जिन्होंने न्यूज को लाइक और कमेंट नहीं किया है। उनसे भी आग्रह है कि प्लीज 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 वे भी न्यूज को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, साथ में शेयर भी कर दें। तो ये थी आज की ताजा तरीन खबरें। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।